Hello friends, welcome you all in our YouTube channel NAMDEV ACADEMY. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 18 अगस्त 2018 को जो रेलवे ग्रुप डी का पेपर हुआ है, सेकंड शिफ्ट का, द्वितीय पारी का, उसके REASONING में जो जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जिस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनके बारे में यहाँ बात कर लेंगे कि कौन से टॉपिक से किस किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं और कितने कितने प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए वीडियो स्टार्ट करें, क्वेश्चंस हम स्टार्ट करें, इससे पहले हम एक नज़र इन पे डाल लेते हैं कि देखिए जो ग्रुप डी का पेपर है उसमें जो सब्जेक्ट है वो चार सब्जेक्ट है। कौन कौन से? मैथ्स, REASONING, जनरल साइंस और जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस में GK और क, ये करंट अफेयर्स ये दोनों आते हैं। तो देखिए इन चारों से जो जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं इनका लेवल क्या है ये देख लेते हैं। सबसे पहले बात करें गणित की, मैथ्स की, तो इसका लेवल है वो बीच का लेवल है, मॉडरेट लेवल है, जिसे हम ना तो बहुत ज़्यादा ईजी कह सकते हैं ना ज़्यादा हार्ड कह सकते हैं। और इसमें बच्चों ने ईजिली पंद्रह से अट्ठारह क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं पच्चीस क्वेश्चन में से। अगला है REASONING, और REASONING का जो लेवल है बहुत आसान लेवल आया है, जिसमें इजीली बच्चों ने तीस प्रश्न में से तेईस से छब्बीस प्रश्न अटेम्प्ट किए हैं इजीली तीस प्रश्न में से। फिर अगला जो है रीजन, ये जनरल साइंस की बात करते हैं तो जनरल साइंस का जो लेवल है वो थोड़े थोड़ा इजी, इजी और बीच का लेवल है, ठीक है, इजी और बीच का लेवल है। और 25 परसेंट में से बच्चे इसमें अटेम्प्ट कर पाए हैं, तेरह से सोलह गुड अटेम्प्ट कर पाए हैं। अगला है जनरल अवेयरनेस का, जिसमें GK और करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस थे और इसका लेवल थोड़ा मॉडरेट था, तो टोटल इसमें 20 क्वेश्चन थे और 20 क्वेश्चन में से बच्चे अटेम्प्ट कर पाए बारह से चौदह परसेंट। और टोटल ओवरऑल अटेम्प्ट की बात करें तो ओवरऑल जो लेवल था वो तो मॉडरेट था बीच का, और जो ओवरऑल गुड अटेम्प्ट किए हैं बच्चों ने वो किए हैं सिक्सटी सेवन से और इकहत्तर तक, यानी कि सड़सठ से इकहत्तर तक। अब अब यहाँ देख लेते हैं, हम REASONING की बात कर लेते हैं। तो देखो REASONING में सिलोगिज्म पूछा गया है और सिलोगिज्म से चार से पाँच प्रश्न पूछे गए हैं। फिर पूछा गया है दर्पण इमेज पूछी गई है। अब देखो सिलोगिज्म की बात करें तो HINDI में कहते हैं कथन निष्कर्ष, जिसमें एक कथन दिया रहेगा और कंक्लूजन दिए रहेंगे और कथन के आधार पर हमें डायग्राम बनाना पड़ेगा इस प्रकार कुछ भी, और फिर हमें कंक्लूजन चेक करने पड़ेंगे वो सही है क्या। फिर दिया गया है मिरर इमेज दी गई है, यानी कि जिसे HINDI में हम कह देंगे दर्पण प्रतिबिंब, ठीक है, उससे एक प्रश्न पूछा गया है। फिर जो आकृति गिनना है इससे एक प्रश्न पूछा गया है और इनका लेवल काफी ज्यादा इजी है। मैथमेटिकल ऑपरेशन है, इससे दो प्रश्न पूछे गए हैं। तो देखो मैथमेटिकल ऑपरेशन में कुछ भी नहीं होता है, बस आपको एक समीकरण देगा और उस समीकरण के अंदर जितने भी जो भी चिन्ह आ रहे हैं ना, उन चिन्हों को क्वेश्चन में दे देगा कि भाई प्लस को उसने ये कहा है, भाग को उसने ये कहा है और गुणा को उसने इससे डिनोट किया है और माइनस को इसने इससे डिनोट किया है। फिर बस हम क्या करेंगे, जो समीकरण दे रखी है उसमें इनकी जगह जो प्रश्न में जो दे रखा है कि भाई इसको ये कहा है, इसको ये कहा है, वो चिन्ह यहाँ रख देंगे और उस समीकरण का हल निकाल लेंगे, तो आसानी से हो जाएगा। बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं ये।
अब फिर दिया वैन आरेख दिया है, इससे दो से तीन प्रश्न पूछे गए हैं जो कि काफी ज्यादा ईजी हैं। और फिर हमें दिया कोडिंग डिकोडिंग, जिससे दो से तीन प्रश्न पूछे जा रहे हैं हर शिफ्ट में। और ये भी देखो इजी से मॉडरेट है, यानी कि थोड़ा इजी भी है, कुछ क्वेश्चंस इजी भी हैं तो कुछ थोड़े बीच के हैं। और अगला जो है एनालॉगी, एनालॉगी से देखिए हर एनालॉगी से हर शिफ्ट में काफी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो देखो सात से आठ प्रश्न इसमें पूछे गए हैं जो कि काफी ज्यादा ईजी है। और फिर ऑड वन आउट, जिसमें जैसे चारों ऑप्शंस में से एक विषम होगा, ऑड होगा, उसे हमें छांटना होगा। इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, चार ऑप्शन दिए रहते हैं तो तीन में तो एक जैसा लॉजिक लगता है और एक अलग होता है, वही हमारा उत्तर होता है। तो ये तीन से चार प्रश्न थे इसके। श्रृंखला की बात करें, सीरीज की बात करें तो दो प्रश्न थे जो कि काफी इजी थे। और फिर हम बात करते हैं स्टेटमेंट कंक्लूजन की, तो ये है, ये दो प्रश्न थे जो कि इजी से मॉडरेट लेवल थे इनका, थोड़े इजी थे, थोड़े बीच के लेवल के थे। अब कैलेंडर, कैलेंडर से दो बहुत आसान प्रश्न पूछे गए थे। तो देखो एक तो कैलेंडर से इस प्रकार का हर पारी में प्रश्न पूछा जा रहा है, जैसे मान लो मैं कह दूं कि इक्कीस फरवरी, इक्कीस फरवरी दो हज़ार दो को कौन सा दिन होगा, इस तरह का क्वेश्चन। और ये इस तरह का क्वेश्चन कैसे होता है मैं ऑलरेडी समझा चुकी हूँ, बस एक फॉर्मूला लगता है इसके लिए। डेट लिखेंगे, डेट के बाद महीने का कोड लिखेंगे, उसके बाद जो साल दे रखी है उसकी लास्ट दो डिजिट लिख देंगे, फिर लीप वर्ष लिख देंगे और भाग दे देंगे सात का, तो उत्तर आ जाएगा। फिर जो शेष बचेगा वही उससे देख लेंगे, शेष जो बचेगा उसे देख लेंगे कि कौन से दिन का कोड है, वो उत्तर हो जाएगा इस तरह से। अब चलो प्रश्न देख लेते हैं कैसे टाइप के प्रश्न आए हैं। तो वैन आरेख है, इसे देखो यहाँ पहला प्रश्न पूछा गया है, यहाँ दे दिया रैबिट जिसे कहते हैं खरगोश, कैट जिसे कहते हैं बिल्ली और लायन जिसे कहते हैं शेर। तो हमें वैन आरेख बनाना है खरगोश, बिल्ली और लायन का। तो देखिए जो खरगोश, बिल्ली और जो लायन है ये एनिमल की कैटेगरी में आते हैं, लेकिन ये तीनों के तीनों अलग है। तीनों के तीनों जब अलग है तो इनका अलग अलग ही डायग्राम बनेगा। ये खरगोश का हो गया, ये बिल्ली का हो गया, लायन का हो गया, तो उत्तर हो जाएगा ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पे दे रखा है कि इसने क्लाउड को लिख दिया है X O L F W लिखा है, ठीक है। क्या लिखा है देखो मैं फटाफट से यहाँ लिख देती हूँ, सी एल ओ यू डी है और क्लाउड को इसने लिखा है X O L F W. तो हमें बताना है कि S M I L E smile है, इसको क्या लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे इस वाले में आप देख सकते हैं कि इसमें कौन सा लॉजिक लग रहा है, इसमें लग रहा है अपोजिट का लॉजिक लग रहा है कि सी एक्स का अपोजिट है, एल ओ का अपोजिट है, और मतलब कि एल और ओ एक दूसरे के अपोजिट है, यू का अपोजिट एफ है, डी का अपोजिट डब्ल्यू है। तो इसी प्रकार ये कर देंगे। देखो एस का अपोजिट होता है एच, जिसे हमने याद करने का जो तरीका है, जब मैंने ये टॉपिक पढ़ाया था कोडिंग डिकोडिंग वाला, जो आप हमारे यूट्यूब चैनल NAMDEV ACADEMY की जो REASONING की प्लेलिस्ट है उसमें आप देख सकते हैं। इनको मैंने अपोजिट करने के तरीके और इनकी नंबरिंग बहुत आसान तरीके से ट्रिक के साथ बता रखी है, तो वो आप वहां से देख सकते हैं। तो देखो इसको या, याद करने का मैंने तरीका बताया था, जैसे एस का अपोजिट क्या होगा तो हम कैसे याद करेंगे इसको, हनी सिंह, हनी सिंह, ठीक है। इसी तरह से एम का, एम को हमने किस तरह बताया था, एम को मैंने बताया था मैन से, तो मैन में एम और एन, तो एम का अपोजिट हो गया एन हो गया, ठीक है, एन हो गया यहाँ पे। अब अगला है आई का क्या हो जाएगा, इंडियन रेलवे, एल का क्या हो जाएगा लव, तो ओ, और ई का क्या हो जाएगा इवनिंग। तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा H N R O V, ये हमारा उत्तर है इसका। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पे दे रखा है ई एच के एन दे रखा है और आगे हमसे पूछा है कि आगे क्या होगा। तो यहाँ देखिए ई की मैं बात करूँ तो ई की जो नंबरिंग है, ई के जो नंबरिंग है वो पांच है, और जो एच का नंबरिंग कोड है आठ, और के को हम कहते हैं, के को क्या कहते हैं ग्यारह, और एन को चौदह, ये इनकी नंबरिंग है। अब जब ये इनकी नंबरिंग है तो आप खुद देखिए ना, पांच से आठ कब आया, जब मैंने तीन जोड़े, आठ से ग्यारह कब आए, जब मैंने तीन जोड़े, इसी तरह से ग्यारह से चौदह कब आया, जब मैंने तीन जोड़े। तो आगे जो भी आएगा उसमें क्या करेंगे, चौदह में तीन जोड़ेंगे तो क्या आएगा सत्रह, और सत्रह किसकी नंबरिंग है, इसकी सत्रह जो है वो नंबरिंग है क्यू का। तो क्या उत्तर हो जाएगा, क्यू हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमने देख लिया, इसका उत्तर क्यू हो जाएगा। अगला प्रश्न है वाटर इमेज से पूछा गया था, जल प्रतिबिंब से। तो देखो जल प्रतिबिंब में क्या होता है, जल प्रतिबिंब की बात करें तो जैसे मान लो यहाँ पे ये आकृति दे रखी है, ठीक है, ऐसा कुछ फिगर आपको दे रखा है, ऐसा कुछ, ठीक है, ये मैं थोड़ा डार्क कर देती हूँ, ये ऐसा फिगर दे रखा है और यहाँ पे हमें बताना है कि इसकी जल प्रतिबिंब क्या होगी। तो जल प्रतिबिंब है वो नीचे की ओर बनेगी, तो इसकी कैसे हो जाएगी, देखो ये कैसे दिखाई देगा, तो यहाँ जल पानी के पास में तो एकदम ये एरो दिखाई देगा, तो चलो ये एरो बना देते हैं हम, ठीक है, ये एरो मैंने यहाँ बना दिया है, ये देखिए डार्क में कर रही हूँ इसको, ये देखिए यहाँ आप देख सकते हैं ये एरो बन गया है। तो ये इस तरह की इसकी वाटर इमेज दिखाई दे जाएगी जल प्रतिबिंब। तो इस तरह से जल प्रतिबिंब होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न हमसे पूछा है कि जो लीप वर्ष होता है उसमें कम से कम कितने साल का गैप होता है। तो देखिए लीप वर्ष की बात करें तो हर चार साल के बाद लीप वर्ष आता है। तो जो सबसे जो गैप होता है लीप वर्ष का, लीप वर्ष में, तो वो होता है चार साल का, ये हर किसी को ये पता होता है, ठीक है। और कैलेंडर से एक किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया वो मैं पहले ही बता चुकी हूँ। अगला प्रश्न हमें दे रखा है कि 121 लिख रखा है यहाँ पे, और 121 को इसने लिखा है 12 लिखा है, तो यहाँ 25 को क्या लिखेंगे। तो देखो 121 की मैं बात करूं तो 121 से 11 का स्क्वायर है। अब जब मैं 11 के अंदर एक जोड़ दूं, 11 में मैं एक जोड़ दूं तो कितना हो जाएगा 12। इसी प्रकार ये हो जाएगा, ये 25 है किसका स्क्वायर है, 5 का स्क्वायर है, ठीक है। अब जब मैं 5 में एक जोड़ दूं तो 5 और एक कितना हो गया 6, तो 6 मेरा उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पे एनालॉगी का लिया है और एनालॉगी में यही होता है कि जो मेथड यहाँ लगेगा, जो कॉन्सेप्ट यहाँ लगेगा, वही कॉन्सेप्ट यहाँ लगेगा। तो यहाँ देखिए इसने 18 को 81 लिखा है, उल्टा कर दिया है। इसी तरह से 19 को हम क्या लिख देंगे, 19 को हम इक्यानवे लिख देंगे। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न वापस से एनालॉगी का है। ये कह रहा है कि बी और डी को इसने 8 लिखा है, बी डी को इसने 8 लिखा है, तो बी एफ को क्या लिखेंगे। तो देखिए बी की बात करें तो इसकी जो संख्या होती है, नंबरिंग संख्या होती है, तो वो होती है दो और डी की कितनी होती है, डी का होता है जो नंबरिंग कोड होता है वो चार होता है। जब मैं इन दोनों को गुणा कर दूं, दो गुणा चार कर दूं तो मेरे को मिल जाएगा आठ मिल जाएगा। तो इसी तरह से मैं यहाँ कर सकती हूँ, बी का कोड दो होता है और एफ का कोड कितना होता है, छः होता है। जब दो गुणा छः कर देंगे तो क्या आ जाएगा, बारह, और ये बारह ही हमारा उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ दे रखा है कि जो मछली है उसको पानी कहा गया है, तो जहाँ ये शेर है इसको क्या कहेंगे। तो देखिए यहाँ, देखिए यहाँ क्या लॉजिक चल रहा है, वही यहाँ चलेगा। तो यहाँ मछली है किस में रहती है, पानी में रहती है, तो इसी तरह से शेर है ये कहाँ रहेगा, शेर रहेगा जंगल में रहेगा, तो यहाँ जंगल उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न पूछा है कुछ इस प्रकार का पूछा है, कह रहा है कि दी हुई आकृति में कितने त्रिभुज होंगे। तो देखिए गाइस ये जरूरी नहीं है कि आपसे वो त्रिभुज का ही पूछे, क्योंकि देखो एग्जैक्ट डाटा किसी को भी याद नहीं रहता है। जब भी कोई पेपर देके बाहर निकलेगा ना, आप उससे कहोगे कि REASONING में कैसे प्रश्न पूछे गए, गणित में कैसे प्रश्न पूछे गए, तो वो कहेगा कि हाँ भाई इस इस टाइप के पूछे गए, वो एग्जैक्ट डाटा आपको नहीं बता पाएगा। तो हाँ ठीक है, सब बच्चे कह रहे हैं कि भाई जो फिगर काउंटिंग है उससे लगातार हर शिफ्ट में एक प्रश्न आ रहा है, तो एक प्रश्न आ रहा है तो हो सकता है वो ट्रायंगल भी पूछ दे, हो सकता है वो वर्ग भी पूछ दे, हो सकता है वो आयत भी पूछ दे, हो सकता है वो चतुर्भुज भी पूछ दे। तो इसलिए इस टॉपिक को बहुत अच्छे से करके जाइएगा, क्योंकि हर शिफ्ट में ये पूछा जा रहा है। और इसको आप हमारे YouTube channel पर REASONING की जो प्लेलिस्ट है उसमें से आप ट्रिक के साथ कर सकते हैं। बहुत बढ़िया बढ़िया बहुत शानदार ट्रिक के साथ मैंने इसको करा रखा है। तो यहाँ पे देखिए इसके अंदर ट्रायंगल, तो जब भी ऐसी आकृति दिखाई दे तो हम क्या करेंगे, बस कुछ भी नहीं करना है, इसमें जितने हिस्से हो रहे हैं सेंटर से उनको गिन लेंगे। अब देखिए कितने हिस्से हो रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हिस्से हो रहे हैं, तो बस आठ का हम डबल कर देंगे ऐसे केस में, तो कितने हो जाएंगे, सोलह हमारा उत्तर हो जाएगा। कितना, सोलह। तो गाइस ये थे कुछ REASONING के क्वेश्चंस जो सेकंड शिफ्ट के मिले हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को जितना हो सके आप लाइक, जितना हो सके आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करिएगा। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल NAMDEV ACADEMY को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही घंटे के चिन्ह को दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती मिल पाए। और देखिए यहाँ पे जो ये टॉपिक्स बताया ना मैंने स्टार्टिंग में कि कौन से टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो गाइस इन टॉपिक्स को अच्छे से करके जाइएगा ताकि आप इजीली REASONING के अंदर तीस में से पच्चीस से छब्बीस, पच्चीस से छब्बीस क्वेश्चन जरूर अटेम्प्ट कर पाओ। तो गाइस जिनका भी वीडियो आगे है आने वाले दिनों में उनको ऑल द वेरी बेस्ट. और गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you for watching this video.